प्रॉब्म को सॉल्व करते हैं, question क्या कहते है, number consists of two digits, if the number formed by interchanging the digits is added to the original number, the resulting number, that is the sum, must be divisible by, हमसे क्या कह रहा है, कि कोई 2 digits का number है, x,y, इसकी, ये x,y को, अगर इनकी position interchange कर दी जाए, मतलब y,x कर दी जाए, और फिर इसे add किया जाए, तो कौन सा ऐसा number होगा, जिससे ये, इसका sum divisible होगा, ठेक है, ये हमसे question में पूछ रहा है, तो for example, अगर हम माल लेते हैं, कि x,y, एक two digit number है, position क्या कह रहा है, कि x और y ने पूजिशन interchange कर दी, मतलब y,x हो गया, इसको भी split करके अगर लिख ले, तो 10y प्लस x हो जाएगा, ठीक है, अब क्या कहता है आगे question, question ये कहता है, कि इन दोनों value को add कर दिया जाए, ठीक है, तो 10x plus y, plus 10y plus x, इनको हमने add कर दिया, और आगे हम क्या करते हैं, कि जो common x वाले term है, उनको add कर लेते हैं, और y वाले term को अलगे add कर लेते हैं, तो 11x plus 11y, ये हमें मिल के आता है, इसमें हम clearly देख पा रहे हैं, कि 11 common है, और x plus y यहाँ बीच में आ जाता है, तो 11 जो होगा, वो एक ऐसा number होगा, जो इस number से position interchange करने के बाद, जो sum आ रहा है, उससे हमेशा divide करेगा, ये divisible होगा, तो इस case में जो हमारा, जो number divisible है, इस sum को वो क्या है, 11 है,